का हिंदी की सुपर थर्टी सीरीज में। चलिए फ्रेंड, क्लास को प्रारंभ करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जितने भी लोग क्लास से जुड़े हैं सभी का क्लास में मोस्ट वेलकम है। सभी को गुड इवनिंग। क्लास प्रारंभ हो चुकी है। जितने भी लोग क्लास में जुड़े हैं सभी लोग वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। क्लास प्रारंभ हो चुकी है फ्रेंड। चलिए धीरे धीरे क्लास को आगे लेके चलते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा है, अभ्यागत शब्द में कौन सा उपसर्ग है? क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड। अभ्यागत शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? फटाफट अपना आंसर कमेंट करें। जितने भी लोग जुड़े हुए हैं क्लास से जल्दी जल्दी अपना आंसर कमेंट करें। फटाफट बताएं फ्रेंड, क्या होगा इस प्रश्न का सही जवाब? जल्दी जल्दी अपने आंसर कमेंट करें। अभ्यागत शब्द में कौन सा उपसर्ग जुड़ा है? पुनः उपसर्ग आ गया है, आप लोग क्लियर करिएगा। उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो शब्दों के पूर्व में जुड़कर उनके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। अब बात यहाँ पर अभ्यागत की हुई है। अभ्यागत को यदि हम आप पर तोड़ेंगे यहाँ पर तो अभिधन आगत, अभिधन आगत से मिला है, मिलकर बना है आपका अभ्यागत। जाहिर सी बात है आप समझ चुके होंगे कि यहाँ पर जो उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है वह हुआ है अभी, मतलब कौन सा option? Option number C. Option number C the right answer. Option number C की तरफ चलेंगे, जवाब बिल्कुल सही है। जितने भी लोग ऑप्शन नंबर सी कमेंट कर रहे हैं सबके जवाब बिल्कुल सही हैं। बहुत बढ़िया फ्रेंड, काफ़ी लोगों का आंसर बिल्कुल सही है। जो लोग क्लास में अभी आ रहे हैं उनका भी मोस्ट वेलकम है, उनको भी गुड इवनिंग है। क्लास प्रारंभ हो चुकी है। जैसे जैसे जुड़ते जाएं वीडियो को शेयर करते चलिएगा। यह आपके यूपी टेट, रीट और जूनियर सुपर टेट के लिए रामबाण क्लास है। जितने भी साथी क्लास को रेगुलर देख रहे हैं उनको निश्चित ही परीक्षा में लाभ मिलेगा। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। रमणीय में कौन सा प्रत्यय है? लो भाई रमणीय, ये रिवीजन क्वेश्चन है। फटाफट अपने आंसर कमेंट करिए। रमणीय में कौन सा प्रत्यय है? क्या अनी है, क्या ई है, क्या रम है, क्या ईडी है? जल्दी से बताइए, जल्दी से अपने आंसर कमेंट कर फ्रेंड। रमणीय में कौन सा प्रत्यय है? यह रिपीटेड प्रश्न है। पहले क्लास में हम लोगों ने इस प्रश्न को हल कर लिया है, इसलिए जल्दी से अपने आंसर कमेंट कर दीजिएगा। बहुत बेहतर, फटाफट अपने आंसर कमेंट करें। क्या होगा इसका सही जवाब? जल्दी जल्दी बताएं फ्रेंड कि रमणीय में, बहुत बेहतर। ऑप्शन नंबर ए वाले जितने भी साथी हैं सबके जवाब बिल्कुल सही हैं। ऑप्शन नंबर ए वाले सभी साथियों के जवाब बिल्कुल सही हैं कि रमणीय में अनीय प्रत्यय है। अब बात प्रत्यय की हुई है तो प्रत्यय वे शब्दांश होते हैं जो शब्दों के अंत में जुड़कर उनके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। ठीक, यदि अंग्रेजी में बात करें तो प्रीफिक्स और सफिक्स कहे जाते हैं, उपसर्ग और प्रत्यय। आगे चलिए, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, बोरो रब बोरो सब रघुवंश कुठार की धार में बारन बज सरथी बान की वायु उड़ावे के लछन लछय कर अरिया समर अथी। इस काव्य में कौन सा रस प्रयुक्त हुआ है? क्या रौद्र रस हुआ है, क्या भयानक रस है, या बीभत्स रस है, या वह वीर रस है। जल्दी से बताइए फ्रेंड कौन सा रस प्रयुक्त हुआ है। तो देखिए इसमें कह रहा है कि बोरे बोरो सब रघुवंश कुठार की धार से बारन बजी सरथी। अब ध्यान से अगर आप इस काव्य को पढ़िए तो देखिए यहाँ पर जो भाव उत्पन्न हो रहा है, जो यहाँ पर आपका अस्थायी भाव उत्पन्न हो रहा है, वह यहाँ पर क्रोध का, मतलब यहाँ पर क्रोध के क्रोध के मारे बोला गया यह पंक्ति है। इसलिए आप सभी लोग जानते हैं कि क्रोध किसका अस्थायी भाव है, तो रौद्र रस का अस्थायी भाव है। इसलिए ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे, जवाब बिल्कुल सही है। रौद्र रस is the right answer, रौद्र रस इसका बिल्कुल सही जवाब है। चलिए भाई आगे चलेंगे। अगला क्वेश्चन है, श्री श्री गुरुपद सरोज रज निज मन मुकुर सुधार बरनो रघुवर विमल जसु जो दायक फलचार में छंद है, दोहा है, सोरठा है, रोला है या वर्व है। जल्दी से बताइए कौन सा छंद है। ठीक, दोहा को भी मैंने क्लियर किया था कि दोहा एक अर्धसममात्रिक छंद है जिसके प्रथम और तृतीय, ठीक है, पहले और तीसरे चरण में क्या क्या तेरह तेरह मात्राएं, ठीक, और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं, ठीक। उसके बाद आपको हमने चौपाई छंद से भी परिचित करा दिया था जिसके प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्रा होती है, सममात्रिक छंद होता है। तो बात यहाँ पर कर रहे हैं श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुर सुधार बरनव रघुवर विमल जसु जो दायु फलचार। यदि फ्रेंड आप इसमें मात्रा लगाएंगे तो आपको आंसर मिलेगा दोहा। दोहा इसका बिल्कुल सही जवाब है, दोहा इज द राइट आंसर, क्योंकि इसके प्रथम चरण में तेरह तेरह मात्रा है और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्रा है, इसलिए इसका जो सही जवाब होगा वो दोहा। Option number A the right answer. Next question है, वाक्य शुद्ध है। जी हाँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला प्रश्न है यह। यहाँ से हर परीक्षाओं में, मोस्टली परीक्षाओं में जिसमें भी हिंदी पाठ्यक्रम में होता है, एक प्रश्न निश्चित ही पूछे जाते हैं, इसलिए ध्यान से आप लोग आंसर कमेंट करिएगा कि वाक्य शुद्ध है। मोहन और गीता गा रही हैं, गीता और मोहन गा रहा है, मोहन और गीता गा रहे हैं, मोहन और गीता गा रही है। बहुत सिंपल सा, बहुत माइनर सा इसमें आपको देखना पड़ता है। जल्दी से बताइए कौन सा यहाँ पर शुद्ध है। जी हाँ, जल्दी अपने आंसर कमेंट करें, फटाफट अपने आंसर कमेंट करें फ्रेंड, क्या होगा इसका सही जवाब जल्दी से बताएं। मोहन और गीता गा रही है, गीता और मोहन गा रहे हैं, ठीक है, फटाफट बताइए क्या होगा। बहुत बेहतर, बहुत बेहतर। जितने भी लोग ऑप्शन नंबर सी कमेंट करें सबके जवाब बिल्कुल सही हैं। मोहन और गीता गा रहे हैं, क्योंकि एक से अधिक होने पर जो होता है वह बहुवचन का बोध होना चाहिए, मतलब मोहन और गीता गा रहे हैं, यह इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। Option number C the right answer. बहुत बेहतर फ्रेंड।
काफ़ी लोग लगता है इंप्रूवमेंट धीरे धीरे हो रही है, क्योंकि काफ़ी आंसर आप लोग बिल्कुल सही कमेंट कर रहे हैं। इसे लग रहा है कि निरंतर क्लास में जुड़े रहने से आप लोगों में प्रोग्रेस दिन ब दिन अच्छी होती जा रही है और आंसर आपके सटीक आ रहे हैं। बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जिन लोगों ने कमेंट किया है सबके जवाब बिल्कुल सही हैं। आगे चलिए भाई, अगला क्वेश्चन है, इन शब्दों में कौन सा शब्दकोश सबसे अंत में आएगा? बहुत बढ़िया प्रश्न है, जल्दी से दिमाग लगाइए, आंसर कमेंट करिए। क्या क्लू होगा, क्या क्रम होगा, क्या कृषक होगा, क्या किसान होगा? फटाफट बताए फ्रेंड, कौन सा हिंदी शब्दकोश में सबसे अंत में आएगा? जल्दी से बताइए। आपके वर्णमाला, आपके वर्णमाला का ज्ञान इस प्रश्न को सही करा देगा। तो बताइए भाई, क्या होगा सही जवाब? फटाफट बताएं फ्रेंड, क्या होगा इस प्रश्न का सही जवाब? जल्दी से आंसर कमेंट करें। जी हाँ जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ऑप्शन नंबर ए वाले सभी साथियों के जवाब बिल्कुल सही हैं। Clue is the right answer, clue इसका बिल्कुल सही और सटीक आंसर है। ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे, जवाब बिल्कुल सही है। जो लोग अभी से क्लास में जुड़ रहे हैं उनका भी क्लास में मोस्ट वेलकम है। जैसे जैसे आप लोग क्लास में जुड़ रहे हैं वीडियो को शेयर करिएगा ताकि सभी प्रशिक्षु भाई बहन तक ये वीडियो पहुंचे, क्योंकि सभी को हिंदी की अति आवश्यकता है। हिंदी आपकी परीक्षा में आपके अच्छे अंक अर्जित करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, इसलिए स्वयं जुड़िएगा और सभी साथियों को शेयर करिएगा। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, चराचरम जगत में कौन सा समास है? चराचरम इसलिए जगत में कौन सा समास है? क्या तत्पुरुष समास है या द्वंद्व समास है या बहुव्रीहि है या कर्मधारय है? जल्दी से बताइए, चराचरम जगत में कौन सा समास है? तो देखिए आसानी से मैंने आपको पहचान बताया है कि योजक चिन्ह का लोप हुआ है। मैंने आपको पिछले क्लास में बता दिया था कि जिन शब्दों के बीच में योजक चिन्ह का लोप होता है वहां पर दोनों पद प्रधान होते हैं, मतलब वहां पर द्वंद्व समास की उत्पत्ति होती है। कहाँ है भाई द्वंद्व? ऑप्शन नंबर बी की तरफ है द्वंद्व, तो बी को टिक कर दीजिए, आंसर बिल्कुल सही है। ठीक, आंसर इसका बिल्कुल सही है। जैसे आपने देखा होगा माता पिता, भाई बहन, ये बहुत सारे एग्जाम्पल आपके द्वंद्व समास के एग्जाम्पल हैं, इसलिए option number B the right answer. चलिए भाई अगला क्वेश्चन है, शब्दों के शब्दों सॉरी शब्द का अर्थ स्पष्ट करने के लिए कौन सा तरीका सबसे उपयुक्त है या सर्वाधिक उपयुक्त है? वाक्य प्रयोग, व्याख्यान, भ्रमण, चित्र निर्माण। जल्दी से बताइए। बहुत ही मजेदार पेडागॉजी का प्रश्न है फ्रेंड, इस शब्द का अर्थ स्पष्ट करने का कौन सा तरीका सर्वाधिक उपयुक्त है? क्या वाक्य प्रयोग करना, व्याख्यान देना, भ्रमण देना या चित्र निर्माण करना? अरे भाई बिल्कुल बिल्कुल, जितने भी लोग ऑप्शन नंबर कमेंट कर रहे हैं, देखिए भाई जल्दी जल्दी अपना आंसर कमेंट करिए।
अरे भाई, किसी भी शब्द को, किसी भी शब्द को स्पष्ट करने का सबसे अच्छा तरीका है वाक्य प्रयोग करना, वाक्य का प्रयोग करना, ठीक। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन नंबर ए इसका, जैसे मान लीजिए, मान लीजिए कोई वर्ड आपका है अमर, कोई वर्ड आपका है अमर, अगर इस शब्द को आपको समझाना हुआ तो जो व्यक्ति नेक काम करते हैं वह अमर हो जाते हैं, जो व्यक्ति नेक काम करते हैं वह अमर हो जाते हैं। इस प्रकार से वाक्य प्रयोग के माध्यम से हम बच्चों को अमर शब्द का शाब्दिक मतलब समझा सकते हैं। इसलिए ऑप्शन नंबर ए के साथ चलेंगे, जवाब बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, हमारी संस्था के द्वारा आप घर बैठे संपूर्ण तैयारी कर सकते हैं। हमारे यहाँ primary TET, super TET, UP TET, REET और उसके बाद UPTET और जूनियर SUPERTET तथा लेखपाल की नए बैच प्रारंभ है, जिनमें आप अधिक जानकारी के लिए नीचे दिए गए नंबरों पर कांटेक्ट कर कर आप इस बैच की संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इस बैच में आपको क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड कराई जाएंगी, क्या इसकी, अ, शुल्क रखा गया है, ये सारी जानकारी आपको इस दिए गए नंबरों पर आपको मिल जाएगी। आप इस नंबर पर व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, व्हाट्सअप के थ्रू भी आपकी सारी जानकारी मिल जाएगी। और हमारी ऑफलाइन संस्था टीडी कॉलेज अनुपम जलपाल के बगल में संचालित होती है, वहां पर भी आप डेमो क्लास के रूप में हमारी संस्थान से जो है क्लासेस ले सकते हैं। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा शब्द हिंदी शब्दकोश में सबसे अंत में आएगा। देखिए पुनः रिवीजन का प्रश्न है, इसलिए इसको हम तुरंत चलेंगे। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही है। अभी हमने थोड़ी देर पहले इस प्रश्न को हल किया है, इसलिए आगे बढ़ेंगे, देर नहीं करेंगे, अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। अगला क्वेश्चन है, देखिए ये थोड़ा सा लगता है कुछ मिसप्रिंट हो गया है क्योंकि क्वेश्चन बार बार वही रिवीजन हो रहे हैं, तो देखते हैं। चलिए भाई यहाँ से सही हो गया है। आगे देखते हैं कि भाषा विज्ञान की पद्धति नहीं है, भाषा विज्ञान की पद्धति नहीं है। फटाफट बताएं फ्रेंड, कौन सी भाषा विज्ञान की पद्धति नहीं है। देखिए नहीं को बार बार मैं अंडरलाइन कर देता हूं कि आप इसमें कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो बताइए कौन सी भाषा विज्ञान की पद्धति नहीं है, जल्दी से बताइए। देखिए किंडरगार्टन है, ठीक, किंडरगार्टन है आपका, उसके बाद मॉन्टेसरी है और ड्रकाली है। ये सारे भाषा विज्ञान की पद्धति है। जो नहीं है वह है अभिक्रमिक अनुदेशन। इसका संबंध अधिगम से है, जो कि इसके प्रेरणा, प्रेरणा के रूप में स्किनर का नाम प्रसिद्ध है। इसका संबंध अधिगम से है। बाकी किंडरगार्टन, मॉन्टेसरी, ड्रकाली, ये सारे का संबंध आपका भाषा विज्ञान से है। तो जो सही जवाब है फ्रेंड वह है option number D. Option number D इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा। और काफ़ी साथियों ने ऑप्शन नंबर सी कमेंट किया है, तो उनके जवाब बिल्कुल सही हैं। जी हाँ, option number D is the right answer. आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ।
बालक की प्रारंभिक शिक्षा उसकी मातृभाषा में दी जाए, यह मानना किसका है? यह कथन का समर्थन कौन सा मनोवैज्ञानिक करता है? क्या मॉन्टेसरी जी करते हैं, या महात्मा गांधी जी करते हैं, या फ्रावेल करते हैं, या किलपैट्रिक करते हैं? जल्दी से बताइए कौन सा मनोवैज्ञानिक का मानना है कि बच्चों की प्रारंभिक शिक्षा उसकी मातृभाषा में होनी चाहिए? फटाफट बताएं। देखिए भाई, मातृभाषा के समर्थक एक ही विचारक हैं, एक ही महान आदर्शवादी क्रांतिकारी हैं, जिनका नाम है महात्मा गांधी। महात्मा गांधी जो कि बुनियादी शिक्षा के जनक के रूप में जाने जाते हैं, इन्होंने इन्होंने बच्चों की प्रारंभिक शिक्षा उनकी मातृभाषा में देने का समर्थन किया था और उन्होंने पुरजोर प्रयास किया था कि बच्चों को उनकी मातृभाषा में ही प्रारंभिक शिक्षा दी जाए। इसलिए महात्मा गांधी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बहुत बापू, जी हाँ, जिन्हें आप बापू कहते हैं, जिन्हें राष्ट्रपिता कहा जाता है, उन्होंने ही कहा था कि बच्चों की प्रारंभिक शिक्षा उनकी मातृभाषा में दी जाए। Option number B the right answer. आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, व्याकरण शिक्षण के लिए उपयुक्त नहीं है। क्या व्याकरण शिक्षण के लिए निम्न में से उपयुक्त नहीं है? क्या आगमन प्रणाली, क्या निगमन प्रणाली, क्या अव्याकृत प्रणाली, क्या कक्षा विनय प्रणाली? जल्दी से बताइए कौन सा व्याकरण शिक्षण के लिए उपयुक्त नहीं है। देखिए भाई, आगमन निगमन में मतलब क्या, एग्जाम्पल के द्वारा व्याकरण को पढ़ाना, निगमन नियम के द्वारा व्याकरण को पढ़ाना, और अव्याकृत मतलब क्या होता है, एक ए, ए, मतलब रूपरेखा के द्वारा, स्ट्रक्चर के द्वारा क्या है, चिन्हों के माध्यम से व्याकरण को पढ़ाना। तो ये सारी चीजें व्याकरण के लिए उपयुक्त हैं, बल्कि कक्षा अभिनय का प्रयोग आप व्याकरण में नहीं कर सकते, क्योंकि किसी भी प्रकार के नाटकीय मंचन के द्वारा व्याकरण को नहीं पढ़ाया जा सकता। इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब है। नाटकीय मंचन का प्रयोग आप व्याकरण शिक्षण में नहीं कर सकते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब है। अव्याकृत आकृति का मतलब होता है जो चिन्ह प्रयुक्त किए जाते हैं, जैसे विराम चिन्ह हो गए और बहुत सारे चिन्हों का जैसे आप हम प्रयोग करते हैं, इन सब का प्रयोग करना ही अव्याकृत जो है कहलाता है। बाकी आगमन का मतलब होता है एग्जाम्पल और निगमन का मतलब होता है नियम पढ़ाना, इसलिए जो नहीं है वो ऑप्शन नंबर डी। आगे चलेंगे भाई, आनंद कादम्बनी पत्रिका का प्रकाशन कहाँ होगा? जिन साथियों ने कल के क्लास को अटेंड किया होगा वह आंख मूंद कर आंसर को टिक कर दिए होंगे। अब तक उनके जवाब आने प्रारंभ हो गए होंगे, अब तक उन साथियों के जवाब आने प्रारंभ हो गए होंगे। बहुत बेहतर, रुकेंगे नहीं, तुरंत आंसर को टिक करेंगे मिर्जापुर से। Option number B the right answer. Anand Kadambini पत्रिका का प्रकाशन मिर्जापुर से होता है, जिसके संपादक हैं बद्री नारायण प्रेमघन। बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन इसके संपादक हैं और ये मिर्जापुर से प्रकाशित होती है। Option number B the right answer. कल के क्वेश्चन में हम, कल के सेट में हम लोगों ने इस पे डिटेल में चर्चा की थी, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही जवाब है। आगे चलिए, आदिकाल की रचना है, आदिकाल की रचना है अखरावट, छत्रदाल दशक, दीपशिखा या खुमाल रासो। जल्दी से बताइए।
आदिकाल की रचना है? फटाफट बताएं फ्रेंड, आदिकाल की रचना इनमें से कौन सी है? देखिए भाई, आदिकाल की जो रचना है फ्रेंड वह आपका खुमाल रासो है। ठीक, खुमाल रासो है जिसके रचनाकार हैं Dalpati Vijay. Option number D the right answer कि आदिकाल की यहाँ पर रचना है आपकी खुमाल रासो। ठीक, आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, हिंदी गद्य शिक्षण की पाठ्य योजना में उद्देश्य कथन आता है। बिल्कुल सिंपल था फ्रेंड प्रश्न है, जिन साथियों ने, जिन प्रशिक्षु भाई बहन ने शिक्षण कार्य किया होगा, इंटर्नशिप किया होगा, वह इसका जवाब बेहद आसानी से दे पाएंगे। क्या पूर्वगान के पश्चात आता है, क्या प्रस्तावना प्रश्न के पश्चात आता है, या आदर्श वाचन के पश्चात आता है, या मौन वाचन के पूर्व आता है? जल्दी से बताइए क्या होगा इसका सही जवाब। बिल्कुल फटाफट अपने आंसर कमेंट करें। जब हम, जब हम प्रस्तावना प्रश्नों के पश्चात शीर्षक पर पहुंच जाते हैं, क्या हमको पढ़ाना है, इस टॉपिक पर हम पहुंच जाते हैं, क्योंकि प्रस्तावना, प्रस्तावना का प्रश्न क्या करते हैं, प्रस्तावना का प्रश्न क्या है, शिक्षक और छात्रों को विषय वस्तु तक पहुंचाते हैं कि आज क्लास में वो क्या पढ़ने वाले हैं। तो प्रस्तावना प्रश्नों के पश्चात ही उद्देश्य कथन होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही जवाब है। जब प्रस्तावना के प्रश्न हो जाते हैं तब शिक्षक की हेडिंग होती है उद्देश्य कथन, मतलब वह किस उद्देश्य से कक्षा में प्रवेश किया है उस उद्देश्य की पूर्ति होते हुए कार्य प्रारंभ करता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही जवाब है। Option number B the right answer. चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध संग्रह है माटी के फूल, चिंतामणि, क्षण बोले कल मुस्कुराए, आलोक पर्व। जल्दी से बताइए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध संग्रह कौन है इनमें से? जी हाँ, तो देखिए माटी के फूल ये आपका है राम वृक्ष बेनीपुरी का। माटी का फूल आपका जो रचना है वह राम वृक्ष बेनीपुरी का है। ठीक है, उसके बाद क्षण बोले कर्ण मुस्कुराए यह आपका है कन्हैया लाल, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, प्रभाकर जी की रचना है। ठीक, आलोक पर्व हजारी प्रसाद द्विवेदी का है, प्रभाकर द्विवेदी का है। अब आप समझ गए होंगे इसका सही जवाब क्या होगा। बिल्कुल आप सभी के जवाब बिल्कुल सही हैं, Chintamani the right answer. Acharya Ramchandra Shukla की जो आपकी निबंध संग्रह है वह चिंतामणि है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही जवाब है। जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी जिन साथियों ने कमेंट किया है सबके जवाब बिल्कुल सही हैं, Chintamani the right answer. जी हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। अगला है, राष्ट्रवादी कवि रामधारी सिंह दिनकर को उर्वशी, उर्वशी के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार किस वर्ष प्रदान किया गया था? राष्ट्रवादी कवि रामधारी सिंह दिनकर को उर्वशी के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार किस वर्ष प्रदान किया गया था? इकहत्तर में, बहत्तर में, तिहत्तर में या चौहत्तर में? फटाफट बताएं फ्रेंड, रामधारी सिंह दिनकर को उनकी प्रसिद्ध रचना उर्वशी पर किस वर्ष ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? जल्दी से बताइए, किस, किस वर्ष ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? जल्दी से बताएं फ्रेंड, फटाफट अपना आंसर कमेंट करें, क्या होगा सही जवाब?
जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, option number B the right answer. Option number B इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। आप सभी के लिए एक नया प्रश्न है, पचपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला है? जल्दी से कमेंट करके बताएं। करंट का प्रश्न है, पचपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला है? कमेंट के माध्यम से आंसर दे फ्रेंड। पचपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला है? अगला क्वेश्चन, निरामिष किसे कहते हैं? ए मांसरहित भोजन, मोक्ष का इच्छा, रात में विचरण करने वाला या मृत्यु का इच्छुक। जल्दी बताइए निरामिष की संज्ञा किसे देते हैं? फटाफट my friend, निरामिष की संज्ञा हम किसे देते हैं? फटाफट अपने आंसर कमेंट करें, जल्दी जल्दी अपने आंसर कमेंट करें कि निरामिष की संज्ञा हम किसे देते हैं। अरे भाई, वह व्यक्ति, वह व्यक्ति जो मोक्ष का इच्छुक होता है उसे ही तो निरामिष कहा जाता है। इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही जवाब है। Option number B the right answer. जी हाँ, मेरे पूछे गए क्वेश्चन का अभी तक किसी ने आंसर कमेंट नहीं किया। जल्दी जल्दी आंसर कमेंट करिए भाई। पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला है? जी हाँ, चलिए आगे बढ़ते हैं। सहद शब्द है, सहद शब्द है, तत्सम है, तद्भव है, देशज है, आगत है। जल्दी से बताइए सहद शब्द कैसा है? तद्भव है, तत्सम है, क्या है भाई? देशज है, विदेशज है, आगत है। सहद शब्द किस प्रकार का शब्द है? फटाफट बताएं फ्रेंड। जी हाँ, अकितम, अकितम अच्युतम नंबोदरी, अकितम अच्युतम नंबोदरी इसका बिल्कुल सही जवाब है। ये करंट का क्वेश्चन है। अकितम अच्युतम नंबोदरी को पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है। बिल्कुल, एक साथी ने हमारा बिल्कुल सही आंसर कमेंट किया है। अकितम अच्युतम नंबोदरी उनका पूरा नाम है। उनको मलयालम, जी हाँ, मलयालम भाषा के लिए पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया था और पहला भी मलयालम भाषा के लिए ही दिया गया था। इसलिए ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन पर आते हैं। सहज शब्द का जो, जो शब्द है वो हमारा आगत शब्द है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब है। जो सहज शब्द है वो हमारा आगत शब्द है, इसलिए जी हाँ, बहुत बढ़िया। Option number D is the right answer. Option number D इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है कि जो सहज शब्द है वह आगत शब्द है, मतलब कहीं और से इसको हमने लिया है, जो हिंदी भाषा में इसको सम्मिलित किया है उसे ही आगत शब्द कहते हैं। ठीक है, option number D the right answer. आगे चलेंगे, वनिता, वनिता का प्रयोग किस अर्थ में होता है? ए जंगल के अर्थ में, बी स्त्री के अर्थ में, सी पुस्तक के अर्थ में और डी व्यवसायी के अर्थ में। तो बताइए भाई, वनिता का अर्थ किस अर्थ में हम प्रयोग करते हैं?
जिन लोगों ने पत्रिका लेते पत्रिका पढ़ी होगी वो जरूर जानते होंगे कि वनिता का जो अर्थ होता है वह स्त्री के सेंस में होता है, क्योंकि स्त्री के ऊपर एक पत्रिका आती है जिसका नाम ही वनिता है। स्त्रियों के ऊपर एक पत्रिका आती है जिसका नाम ही वनिता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन नंबर ए इसका बी इसका बिल्कुल सही जवाब है कि स्त्री के लिए प्रयोग किया जाता है वनिता, एक पर्यायवाची है यह स्त्री की वनिता, इसलिए option number B the right answer इसका। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन, मुकुंद किसका पर्याय है? मुकुंद शब्द किसका पर्यायवाची है? क्या विष्णु का है, क्या शिव का है, क्या सूर्य का है, क्या कामदेव का है? फटाफट बताएं फ्रेंड, मुकुंद किसका पर्यायवाची है? फटाफट अपने आंसर कमेंट करिए, मुकुंद किस का पर्यायवाची है? जी हाँ, चलिए भाई, मदन है कामदेव का, ठीक है, मदन है, यहाँ पर कामदेव नहीं होगा, जवाब होगा विष्णु। विष्णु इसका बिल्कुल सही जवाब होगा कि मुकुंद का जो पर्याय है वह विष्णु का पर्याय है, मदन है कामदेव का। ठीक है, आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, कारी नलिनी तू कुम्हालनी तेरे ही नाल सरोवर पानी, पंक्ति के रचनाकार कौन है? जायसी, रैदास, कबीर, दादू। जल्दी से बताइए किसने लिखा है कार्य नलिनी तू कुम्हालनी तेरे नाल सरोवर पानी? जल्दी से बताइए। ये प्रसिद्ध सूफी कवि, प्रसिद्ध सूफी कवि की रचना है। जल्दी से आप लोग आंसर कमेंट करिए। जी हाँ, सूफी कवि, तो सूफी कवि में एक ही, एक ही, अ, का नाम फेमस है जो है आपके रैदास। प्रभु तुम चंदन मैं पानी, प्रभु तुम चंदन मैं पानी, जो यह पंक्ति लिखे हैं वही रैदास जी हैं। इन्होंने ही लिखा है कार्य नलिनी तू कुम्हालनी तेरे नाल सरोवर पानी जी की रचना है, इसलिए option number B the right answer. ठीक, चलिए कुछ लोग कमेंट करें सर निरामिष का आपने गलत बताया है, तो हो सकता है गलती हो सकती है, ह्यूमन नेचर है ये, तो मिस्टेक हो सकती है। फिलहाल हम इसको एक बार चेक कर लेंगे। आप लोग ब-, हो, बोल रहे हैं तो हो सकता है, क्योंकि ये, ये जो ह्यूमन एरर है, ये ह्यूमन आपका नेचुरल है, किसी से भी गलती हो सकती है, तो हो सकता है, अ, यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। तो फिलहाल हम एक बार चेक कर लेंगे तो क्या होगा इसका। जैसे हमने मोक्ष की इच्छा बताई, एक बार हम इसको चेक कर लेंगे, आप तक भी सही हो सकते हैं। ठीक है, आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। करपट का तद्भव रूप है, कपट, कारपट, कपूर या कपड़ा। तो भाई देखिए करपट जो तत्सम शब्द है कपड़े का, कपड़ा का तत्सम शब्द है करपट। तुरंत आंसर कमेंट करिए, ऑप्शन नंबर, जी हाँ, option number D the right answer, option number D इसका बिल्कुल सही जवाब है। करपट जो तद्भव रूप है, तो सॉरी तत्सम रूप है, वह कपड़े का है। ठीक है, आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द युग्म शुद्ध है? बारात बसंत, बारात बसंत, बारात बसंत या बारात बसंत। बताइए जल्दी से कौन सा वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है, जल्दी से बताइए फ्रेंड। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है, फटाफट कमेंट करके बताइए। बारात वसंत, बारात वसंत, वरात वसंत या बारात बसंत, जल्दी से बताइए फटाफट अपना आंसर कमेंट कर फ्रेंड। कौन सा यहाँ पर वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है? कहने का मतलब कि व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध है। जी हाँ, जल्दी जल्दी आंसर कमेंट करिए। जी हाँ, काफ़ी लोगों के आंसर डिफरेंट डिफरेंट आ रहे हैं। तो चलते हैं सही जवाब की तरफ। सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, बारात और वसंत। बारात और वसंत इसका बिल्कुल सही जवाब है। जी हाँ, बारात और वसंत इसका बिल्कुल सही जवाब है। B is the right answer. अगला क्वेश्चन, अर्ध स्वर हैं, अर्ध स्वर हैं। चलिए यह वह, ई उ, ऋषिली और आपका ऋषि और ख। जल्दी से बताइए अर्ध स्वर हैं। तो भाई देखिए, आप सभी लोग जानते हैं, यदि आप सभी लोगों ने वर्णमाला को अच्छे से पढ़ा होगा तो आप सभी लोग जानते हैं कि अर्ध स्वर एक ही है, य और वह। य और वह को अर्ध स्वर हम कहते हैं क्योंकि इनके उच्चारण में, इनके उच्चारण में आधे स्वर जितनी ऊर्जा व्यय व्यय होती है, इसलिए इनको हम अर्ध स्वर कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। य और वह को अर्ध स्वर की संज्ञा दी जाती है। आगे, चोर की दाढ़ी में तिनका मुहावरे का सही अर्थ है। अपराधी का अपनी दाढ़ी खुजलाना, अपराधी का शंकाग्रस्त होना, अपराधी की पहचान हो जाना, अपराधी को का अपनी पहचान छुपाना। तो भाई चोर के दाढ़ी में तिनका बड़ा ही प्रसिद्ध सा मुहावरा है। आप सभी लोग बताइए क्या होगा इसका अर्थ। देखिए भाई, आप सभी को अकबर और बीरबल की कहानी याद आनी चाहिए। अकबर यहाँ पर बीरबल की चतुराई से कैसे उन्होंने चोर को पकड़ा था, यदि आपको कहानी याद होगी तो आपका आंसर बिल्कुल सही होगा। काफ़ी साथियों के आंसर बिल्कुल सही हैं। कैसे चोर अपनी लकड़ी को पहले ही काट लेता है जैसे वह बढ़े न, क्योंकि वह चोर जो होता है वह शंकाग्रस्त हो जाता है। कहने का मतलब पहले से ही डरा हुआ हो जाता है, इसलिए कहते हैं ना चोर की दाढ़ी में तिनका। Option number B the right answer. आगे चलेंगे, एक, एक बार कही बात दोहराए, एक बार कही बात को दोहराते रहना वाक्यांश के लिए शब्द होगा। आगार, प्राकथन, पृष्ठपोषण, प्रस्तावना। एक बार कही बात को दोहराते रहना वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? जल्दी से बताइए, फटाफट बताएँ फ्रेंड, क्या होगा इसका सही जवाब। तो देखिए भाई, एक बार कही गई बात को दोहराने का मतलब होता है पृष्ठपोषण, मतलब फीडबैक देना। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। Option number C the right answer. एक बार कही गई बात को दोहराने रहना मतलब क्या होता है? पृष्ठपोषण देना या फीडबैक देना। Option number C the right answer. आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ फ्रेंड।
अगला क्वेश्चन है बुद्धिहीन। बुद्धिहीन शब्द में व्याकरण की दृष्टि से किस संवर्ग में है? क्या संज्ञा ज्ञान में, संज्ञा में है, सर्वनाम में है, विशेषण में है, क्रिया में है? जल्दी से बताइए। बुद्धिहीन जो शब्द है वह व्याकरण की दृष्टि से किस संवर्ग में आएगा? क्या संज्ञा में रखा जाएगा, क्या सर्वनाम में रखा जाएगा, क्या विशेषण में रखा जाएगा? जल्दी से बताइए। जैसे कहेंगे मोहन बुद्धिहीन लड़का है, मोहन बुद्धिहीन लड़का है, तो मोहन की विशेषता क्या है? बुद्धिहीन। मोहन की विशेषता क्या है? बुद्धिहीन। मतलब जाहिर सी बात है वह लड़का विशेष, मतलब ये विशेषण को शो कर रहा है, बुद्धिहीन शब्द विशेषण को शो कर रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। छत से ईंट गिरी वाक्य में कौन सा कारक है? देखिए छत से ईंट अलग हो रहा है, छत से ईंट अलग हो रहा है, मतलब अपादान की स्थिति उत्पन्न हो रही है, इसलिए आंख मूंद कर जल्दी से आंसर कमेंट कर दीजिएगा। ऑप्शन नंबर ई इसका बिल्कुल सही जवाब है। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान को लिए अपादान से अलग होने के लिए अधिकरण में पर और संबोधन हे हो अरे। ठीक है, ये आपके कारक के चिन्ह हैं, इसको याद रखिएगा। कारक संबंधित प्रश्न कभी नहीं गलत होंगे। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है महोर्मी। महोर्मी का संधि विच्छेद है महद्धन उर्मी, महाधन उर्मी, महोधन उर्मी और महद्धन उर्मी। जल्दी से बताइए महोर्मी का सही संधि विच्छेद क्या है? फटाफट अपना आंसर कमेंट करें फ्रेंड कि महोर्मी का सही संधि विच्छेद क्या है, फटाफट बताएं। जल्दी से अपना आंसर कमेंट करें फ्रेंड, महोर्मी का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो देखिए महोर्मी का जो सही संधि विच्छेद होगा वह होगा आपका महाधन उर्मी। महाधन उर्मी ये इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। महाधन उर्मी इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब होगा। Option number C the right answer. आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। समिष्टि का विलोम शब्द है, समिष्टि का विलोम शब्द है ए विशिष्ट, ए अप, बी अपशिष्ट, सी अपुष्टि और डी व्यष्टि। तो बिल्कुल सिंपल सा फ्रेंड ये प्रश्न है, समिष्टि का विलोम हमेशा व्यष्टि होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब है। समिष्टि का विलोम शब्द व्यष्टि होता है। तो ये था फ्रेंड आज के हमारे हिंदी के तीस टॉप क्वेश्चन, इसको हम लोगों ने यहाँ हल कर दिया है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए best of luck, thank you, good bye and take care.